हाँ सो नमस्कार, कैसे हैं आप सब? आई होप आप लोग काफ़ी ज़्यादा बढ़िया होंगे। एंड आज हम लोग बात करने वाले हैं IPM versus three years of graduation. आपको पता होगा कि आईपीएम जो है वो आपका इंटीग्रेटेड प्रोग्राम इन मैनेजमेंट है, यानी कि इंटीग्रेटेड कोर्स है। थ्री इयर्स की ग्रेजुएशन प्लस टू इयर्स की आपकी एमबीए जो है वो आपकी आईपीएम के अंदर होती है, जो कि खासकर आईआईएम्स करवाते हैं, पाँच आईआईएम्स है, राइट। दूसरी तरफ हमारे पास तीन साल की ग्रेजुएशन है, तो क्या हमारे लिए सही रहेगा कि हम डायरेक्टली पाँच साल हम लोग पढ़ाई करें, इंटीग्रेटेड कोर्स करें, या फिर पहले तीन साल की ग्रेजुएशन करें और उसके बाद हम एमबीए करें कैट का एग्जाम दे करके, तो दोनों में से क्या हमारे लिए ज़्यादा सही रहेगा? तो आज की वीडियो के अंदर बहुत ज़्यादा क्लियरिटी आप लोगों को आने वाली है। अगर आप आईपीएम के एस्पायरिंग स्टूडेंट है, अगर आप थ्री इयर्स की ग्रेजुएशन के एस्पायरिंग स्टूडेंट है, तो काफ़ी बढ़िया वीडियो आपके लिए होने वाली है। वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन और आप सुन लीजिए कि अगर आप प्रिपरेशन भी करना चाहते हैं, मान लीजिए अगर आपको आईपीमैट की प्रिपरेशन करनी है, जिपमेट की प्रिपरेशन करनी है, इसके अलावा अगर आप बीबीए बीएमएस तीन साल की भी करना चाहते हैं, मान लीजिए आप दिल्ली यूनिवर्सिटी को टारगेट कर रहे हैं, सीयूईटी आप देना चाहते हैं, कोई भी कोर्स करना चाहते हैं सीयूईटी के अंदर, इसके अलावा क्राइस्ट से बीबीए करना चाहते हैं, सिम्बायोसिस से बीबीए करना चाहते हैं, जेवियर से बीएमएस करना चाहते हैं, तो हम लोग कंप्लीट प्रिपरेशन आप लोगों की करवाते हैं। व्हाट्सएप नंबर डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आपको सिर्फ एक वहां पर हेलो सेंड करना है और वहां पर आपको demo videos send की जाएंगी। अगर आपको demo videos सही लगती है तभी आप एनरोल कीजिएगा, वरना आप बिल्कुल भी एनरोल मत कीजिए अगर आपको demo videos सही नहीं लगती है तो। इसके साथ साथ देखिए हमारी वेबसाइट है Tal Education डॉट इन, वहां पर भी आप विजिट कर सकते हैं और वो भी शायद आपको काफ़ी सही लगने वाली है, राइट। बाकी जो कोर्स की डिटेल्स है वीडियो के लास्ट में मैं आपको देने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। अभी देखिए हम लोग बेसिकली दोनों चीज़ों की प्रिपरेशन करवा रहे हैं, तो इसका मतलब ये है कि मैं बिल्कुल न्यूट्रल होकर के आपको बताने वाला हूं। अगर मैं सिर्फ आईपीमैट की प्रिपरेशन करवाता तो हो सकता है मैं थोड़ा सा बायस हो, जा, हो जाता, राइट, कि भाई आईपीमैट थोड़ा सा बढ़िया है, मैं ऐसे बोल सकता था। <laughs> लेकिन हम लोग दोनों की प्रिपरेशन करवा रहे हैं तो मैं बिल्कुल भी बायस यहाँ पर नहीं होने वाला हूँ, बिल्कुल ही न्यूट्रल होकर के आपको हर चीज़ बताने वाला हूँ। तो देखिए सबसे पहले हम लोग बोलते हैं कि जिस स्टूडेंट का एक लॉन्ग टर्म विजन है, यानी कि अगर आप एक ट्वेल्थ क्लास के स्टूडेंट है, अगर आपका लॉन्ग टर्म विजन है कि भाई मुझे तो मैनेजमेंट की फील्ड के अंदर ही जाना है, मैं हंड्रेड एंड वन परसेंट क्लियर हूं अपने थॉट्स को लेकर के, अपने विजन को लेकर के, तो डेफिनेटली आपको आईपीमैट जो है वो ट्राई करना ही करना चाहिए अगर आपका लॉन्ग टर्म विजन है तो, राइट। दूसरी तरफ अगर आप एक ऐसे स्टूडेंट हैं जिसको लगता है कि यार मैनेजमेंट में मेरा इंटरेस्ट तो है, लेकिन मुझे ये नहीं पता कि मेरा तीन साल के बाद भी मैनेजमेंट के अंदर इंटरेस्ट रहेगा या फिर नहीं रहेगा, क्या पता मेरा इंटरेस्ट चेंज हो जाए, तो फिर आप एक काम कर सकते हो, आप फिर अपनी ग्रेजुएशन कर सकते हो किसी भी सब्जेक्ट से, आप बीबीए कर सकते हो, आप बीकॉम कर सकते हो, आप बीए भी कर सकते हो, जिस भी सब्जेक्ट से आप हैं, अपनी ग्रेजुएशन पहले कर लीजिए। और अगर आपका मन बनता है बाद में कि यार मुझे तो एमबीए करनी है, तो फिर आप कैट का एग्जाम देकर के एमबीए भी कर सकते हैं बाकी आईआईएम से। तो ये जो है ये आपके लिए दोनों के दोनों, अ, हम बोल सकते हैं कि एक सॉर्टेड चीज़ है कि भाई विजन क्या है आपका, कि आपकी क्लियरिटी किस तरह की है, राइट। अ, इसके बाद देखिए एक और बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है, और वो जो फैक्टर है वो है भाई फीस का। क्योंकि देखिए जिस भी कॉलेज के अंदर आप एडमिशन ले रहे हैं उसके अंदर आपको आरओआई देखना होता है, रिटर्न इन्वेस्टमेंट की आपने कितनी फीस वहां पर पे कर रहे हो, कितना रिटर्न आपको मिल रहे हैं। अब देखिए अगर आपको लगता है कि भाई आप ट्वेल्थ क्लास के बाद, वैसे देखिए आईआईएम्स में जाने के लिए अक्सर जो स्टूडेंट्स होते हैं एजुकेशन लोन ही लेते हैं, लेकिन अगर आपको लगता है कि भाई आप इतनी फीस पे कर सकते हो आईआईएम्स की, जैसे कि 28 लाख है फाइव फाइव ईयर्स की, 32 लाख है फाइव ईयर्स की, डिफरेंट डिपेंड करता है किस आईआईएम के अंदर आप पढ़ रहे हैं। तो अगर आपको लगता है कि आप इतनी फीस पे करने की कैपेबल हैं या फिर आप एजुकेशन लोन ले सकते हैं या फिर आप किसी भी तरह से फीस पे कर सकते हो, तो डेफिनेटली आपको आईआईएम ट्राई करना चाहिए। लेकिन अगर आपको लगता है कि यार इससे बढ़िया मैं एक काम कर सकता हूँ, मैं पहले graduation कर लेता हूँ जिसके अंदर मेरी गवर्नमेंट कॉलेज के अंदर फीस लगने वाली पूरे एक साल की एक लाख हो सकती है, तीस तीस हज़ार रुपये तीन साल, या फिर उससे भी कम हो सकती है गवर्नमेंट कॉलेज के अंदर, या फिर प्राइवेट कॉलेज के अंदर भी आप तीन साल, तीन लाख चार लाख के अंदर अपनी graduation कर सकते हो। तो अगर आपको लग रहा है कि भाई पहले आप graduation कर लेते हैं थोड़ी सी कम फीस के अंदर और बाद में कैट की प्रिपरेशन करके आप बाकी आईआईएम्स में जा सकते हो, तो ये भी आपके लिए काफ़ी बढ़िया ऑप्शन रहेगा। फीस के डिपेंडेंट, मतलब फीस के ऊपर कि आपको लगता है कि फीस इतनी पे कर पाओगे तो वो कर लो, अगर आपको लगता है कि फीस बहुत ज़्यादा लग रही है आपको तो पहले graduation करो, बाद में कैट का एग्जाम देकर के बाकी आईआईएम्स में आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो ये भी ऑप्शन आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बढ़िया यहाँ पर रहता है, राइट। इसके अलावा देखिए अगर मैं बात करूँ एग्जाम पैटर्न के बेसिस पर, मैं आपको अलग अलग पर्सपेक्टिव्स बताने की कोशिश कर रहा हूँ। तो देखिए अगर आप आईपीमेट इंदौर टारगेट करेंगे, देखिए आईपीमेट इंदौर जो है वही सबसे बेस्ट है अगर आप आईपीएम कर रहे हो तो। लेकिन आईपीमेट इंदौर के अंदर आपके ट्वेल्थ क्लास का मैथ्स भी आता है, तो अगर आपको लगता है कि आ, मैं तो ट्वेल्थ क्लास के बाद आईपीमेट इंदौर में जाना चाहता हूँ, तो आपको ट्वेल्थ क्लास के मैथ्स से अगर आपको डर लगता है तो भाई वो आपके लिए थोड़ा सा डिफिकल्ट हो सकता है आईपीमेट इंदौर। लेकिन कैट के एग्जाम के अंदर आपका बेसिकली ट्वेल्थ क्लास का हायर मैथ्स नहीं आता है, तो वो रास्ता भी आप चुन चुन सकते हैं, राइट। तो इस तरह से हम लोग अलग अलग चीज़ों पर बात कर सकते हैं कि भाई क्या क्या आपके पर्सपेक्टिव हो सकते हैं। दोनों ही कोर्सेज बढ़िया है, ऐसा नहीं कि भाई वो बेस्ट है ये बेकार है, या फिर ये बेस्ट है वो बेकार है, ऐसे मैं कभी कंपैरिजन करता भी नहीं हूँ, मैं बिल्कुल भी बायस नहीं हूँ भाई। मैं आपको दोनों पर्सपेक्टिव बता रहा हूँ। जो आपको लगता है कि यार मेरे हिसाब से, मेरे विजन के हिसाब से ये सही है तो आप उसमें एडमिशन ले लीजिए, और मेरे विजन के हिसाब से ये वाला सही है तो आप इसमें एडमिशन ले सकते हैं। दोनों ही बहुत ही बढ़िया कोर्सेज हैं, राइट। अब देखिए इसके अलावा एक ऑप्शन ये भी आपके पास होता है कि मान लीजिए अगर आप बीबीए वगैरह कर रहे हो दिल्ली यूनिवर्सिटी से, तो शहीद सुखदेव नंबर वन कॉलेज है। अब अगर आपको बीबीए के अंदर एडमिशन मिल रहा है शहीद सुखदेव कॉलेज के अंदर, तो उसकी हाईएस्ट प्लेसमेंट जो है ट्वेंटी एलपीए तक भी हो जाती है। सभी को नहीं मिलती लेकिन कुछ स्टूडेंट्स को मिल सकती है। तो अगर आप इतने कैपेबल हो कि आप शहीद सुखदेव कॉलेज से पढ़ करके ट्वेंटी एलपीए का पैकेज आप ले सकते हो, और दूसरी तरफ अगर आप जिपमेट दे रहे हो तो जिपमेट में आईआईएम जम्मू का आपको मिल जाता है। आईआईएम जम्मू का भी लगभग सेम ही पैकेज होता है, फिर उससे कम ही होता है। तो अगर आपको लगता है कि भाई आप तीन साल पढ़ करके इतना पैकेज ले सकते हो शहीद सुखदेव कॉलेज से, और वहां पर आप पांच साल पढ़ करके उससे भी थोड़ा सा कम पैकेज आपको मिल रहा है, तो आप देख सकते हो कि ज़्यादा बढ़िया क्या हो गया, फिर ज़्यादा बढ़िया बढ़िया आपके लिए शहीद सुखदेव कॉलेज हो गया। तो इस तरह से आपको थोड़ा सा अपने बारे में सोचना पड़ेगा, इस तरह से थोड़े एंट्रेंस एग्जाम्स के बारे में सोचना पड़ेगा। और मैं अगर आपको पर्सनल सजेशन दूं तो आप एक काम करो, आप भाई सारे के सारे एंट्रेंसेस दे दो, राइट। जब आप सारे के सारे एंट्रेंसेस दोगे तो उसके उससे क्या होगा कि आपके पास बहुत सारे अलग अलग ऑप्शंस होंगे, और फिर आप अपने खुले दिमाग से सोचना है कि मुझे कहाँ पर एडमिशन लेना है, कहाँ पर नहीं लेना है। और हम लोग जो बेसिकली प्रिपरेशन आपकी करवा रहे हैं वो आ, सभी की करवाते हैं। तो आपको जो मॉक टेस्ट मिलते हैं वो हम लोग आईपीमेट इंदौर के भी देते हैं, आईपीमेट रोहतक के भी होते हैं, इसके अलावा आपको जिपमेट के मिलते हैं, इसके अलावा आपको क्राइस्ट सिम्बायोसिस, नासिम मुझे, दिल्ली यूनिवर्सिटी, सीयूटी, सभी के हम लोग आपको मॉक टेस्ट प्रोवाइड करते हैं। तो एक ही कोर्स से आप सभी की प्रिपरेशन कर सकते हैं, उस तरफ भी और इस तरफ भी। इसके अलावा देखिए हम लोग वीडियो लेक्चर्स देते हैं ताकि आपके बेसिक कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो। वीडियो लेक्चर्स के अलावा आपको टॉपिक वाइज टेस्ट मिलते हैं जिसके अंदर एक आपको क्वेश्चन बैंक मिलता है पूरा का पूरा। टॉपिक वाइज टेस्ट के अलावा हम लोग आपको वहां पर डाउट सॉल्विंग पोर्टल भी देते हैं जहां पर आपके सारे के सारे डाउट सॉल्व होते हैं। इस, इसके अलावा हम लोग वहां पर आपको एक स्ट्रक्चर तरीके से पढ़ाते हैं। हम लोगों ने जो लेक्चर्स डिजाइन किए हैं वो इसी तरह से हैं। Lecture one, lecture two, lecture three जो आपको डेज वाइज देखने हैं, लेक्चर वन फर्स्ट डे पर देखना है, लेक्चर टू डे टू पर देखना है, उसी टॉपिक वाइज टेस्ट आपको अटेम्प्ट करने हैं। और जब आपकी प्रिपरेशन अच्छी हो जाए तो आपको मॉक टेस्ट अटेम्प्ट करना शुरू करना है। तो इस तरह से स्ट्रक्चर्ड पढ़ाई जो है वो हम लोगों ने वहाँ पर आपके लिए बनाई है, मैनेज की है। तो उस तरह से आपको पढ़ाई करनी होती है। व्हाट्सएप नंबर डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आपको सिर्फ एक हेलो सेंड करना है, demo videos आपको मिल जाएंगी। इसके अलावा हमारी वेबसाइट है Tal Education dot in, वो भी आप विजिट कर सकते हैं। अगर वेबसाइट का सर्वर थोड़ा सा हैंग है तो आप एक काम कर सकते हैं, व्हाट्सएप पर ही आप टेक्स्ट कर सकते हैं। सो वीडियो देखने के लिए शुक्रिया, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए टाटा एंड बाय बाय।